हिल गया क्रिकेट जगत कांप उठा बड़ा से बड़ा गेंदबाज। टीम इंडिया में लौट आया बब्बर शेर। सालों से हो रही थी टीम इंडिया में एंट्री करने की मांग। पहले घरेलू मैच में बल्ले से मचाया तांडव, फिर जीत लिया करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों का दिल, जिसके लिए बड़े बड़े क्रिकेटर खोल रखे थे मोर्चा। आखिर उसकी हो गई टीम इंडिया में वापसी। बड़े भाई का देख कर तेवर, छोटे भाई ने भी बदल लिया अपना गियर। दोनों ब्रदर की हो रही थी क्रिकेट जगत में चर्चा। बीसीसीआई ने चयनकर्ताओं से कहा साफ़, इसे दो टीम में मौका। आखिरकार लंबे समय के बाद भारतीय क्रिकेट प्रेमियों की वो मुराद पूरी हो गई, जिसके लिए लगातार वो बीसीसीआई और चयनकर्ताओं के साथ टीम इंडिया के कप्तान से लड़ झगड़ रहे थे। बार बार सोशल मीडिया पर कैंपेन चलाया जा रहा था। बड़े से बड़े दिग्गज खिलाड़ी मोर्चा खोल रखे थे कि इस खिलाड़ी को टीम इंडिया में मौका ज़रूर देना चाहिए। लेकिन ना तो बीसीसीआई और ना ही चयनकर्ताओं ने और ना ही कप्तान ने किसी की एक भी नहीं सुनी। आखिरकार मजबूरी में बीसीसीआई ने चयनकर्ताओं को यह अल्टीमेटम दे दिया कि इस खिलाड़ी को टीम इंडिया में मौका ज़रूर दे। जो खिलाड़ी अपने बल्ले से रनों की बारिश कर रहा है, उसके पिता को खुद बीसीसीआई ने बुलाकर सम्मानित किया। अब वो खिलाड़ी टीम इंडिया में बल्लेबाजी करके बड़े से बड़े गेंदबाजों के पसीने छुड़ाएगा। वो खिलाड़ी कोई और नहीं बल्कि टीम इंडिया के सबसे विस्फोटक बल्लेबाज सरफराज खान है, जिनकी आखिरकार लंबे समय के बाद टीम इंडिया में वापसी हुई है। बता दें कि मुंबई के बल्लेबाज सरफराज खान को आखिरकार भारतीय क्रिकेट टीम में जगह मिल गई। लंबे वक्त तक टीम इंडिया का दरवाज़ा खटखटाने वाले इस दाएँ हाथ के बल्लेबाज को इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट के लिए चुना गया। वो चोटिल के राहुल की जगह टीम में लेंगे। सरफराज ने दिसंबर 2014 में पहला फ़र्स्ट क्लास मैच खेला था। उसके नौ साल बाद उन्हें भारतीय टेस्ट टीम में जगह मिली। सरफराज ने पिछले कुछ सालों में ऐसा प्रदर्शन किया जिससे उन्हें नजरअंदाज करना मुश्किल हो रहा था। जब भी टीम का चयन होता था और सरफराज नहीं रहते थे तो चयनकर्ताओं की आलोचना की जाती थी। अब राहुल के चोटिल होने से इस खिलाड़ी की किस्मत खुली है। सरफराज मुंबई के लिए मध्यक्रम में बल्लेबाजी करते हैं। राहुल भी हाल के दिनों में भारत के लिए टेस्ट मैचों में मध्यक्रम में ही उतरते हैं। भारत और इंग्लैंड के बीच सीरीज़ का दूसरा टेस्ट मैच विशाखापट्टनम में दो फरवरी से खेला जाएगा। हैदराबाद में टीम इंडिया पहला मुकाबला अट्ठाईस रन से हार गई थी। इस तरह वो सीरीज़ में शून्य एक से पीछे है। दूसरे मुकाबले के दौरान भारत पर काफ़ी दबाव होगा। अब देखना है कि सरफराज को डेब्यू करने का मौका मिलता है या नहीं, क्योंकि टीम में एक और मध्यक्रम के बल्लेबाज रजत पाटीदार है। वो भी पहला टेस्ट मैच खेलने का इंतज़ार कर रहे हैं। सरफराज साल 2020 से निरंतर टीम के लिए अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। 2022-23 के सीज़न में सरफराज ने छह मैचों में बयानवे दशमलव छह छह की औसत से पाँच सौ छप्पन रन बनाए, जिसमें तीन शतक शामिल है। वहीं 2021-22 के सीज़न के छह मैच में उन्होंने एक सौ बाईस दशमलव सात पाँच की औसत से नौ सौ बयासी रन बनाए, जिसमें चार शतक शामिल है। 2019-20 के सीज़न में मुंबई के लिए सरफराज ने छह मैचों में एक सौ चौवन दशमलव छह छह की शानदार औसत से नौ सौ अट्ठाईस रन बनाए, जिसमें तीन शतक शामिल थे। इसका मतलब है कि सरफराज ने कुल दस शतक लगाए। तीन घरेलू सीज़न में उनके दो हज़ार चार सौ छियासठ रन है, जो शानदार रिकॉर्ड है। पिछले तीन सीज़न में उनके अलावा ऐसा कोई बल्लेबाज नहीं जिसने ऐसा कुछ कारनामा किया हो। सरफराज ने मौजूदा रणजी ट्रॉफी सीज़न में सिर्फ़ एक मैच खेला है। वो बिहार के खिलाफ एक रन बनाकर आउट हो गए थे। सरफराज हाल के दिनों में लगातार भारत ए के लिए खेल रहे हैं। उन्होंने दिसंबर में दक्षिण अफ्रीका ए के खिलाफ दो मैचों में अड़सठ और चौंतीस रन की पारी खेली। इसी महीने इंग्लैंड लायंस के खिलाफ छियानवे, चार, पचपन और एक रन बनाए। उन्हें शानदार फॉर्म में होने का फ़ायदा मिला है और अब वो टेस्ट टीम में शामिल कर लिए गए। सरफराज ने अब तक 45 फ़र्स्ट क्लास मैच खेला है। इस दौरान छियासठ पारियों में कुल 3,912 रन बनाए हैं। सरफराज का औसत करीब 70 का है। उन्होंने 14 शतक और 11 अर्धशतक लगाए हैं। सरफराज के नाम एक और तेरह शतक भी है। उनका उच्चतम स्कोर 301 रन है।